कोरोना महामारी के कारण लंबे समय से विदेशों में फंसे यात्री वंदे भारत मिशन के तहत अपने वतन लौट रहे हैं। इसी बीच इंदौर शहर में देर रात 125 यात्री किर्गिस्तान से भारत लौटे। इंदौर में देवी अहिल्या विमानतल पर 125 यात्रियों की स्वास्थ्य जांच होने के बाद उनका स्वागत किया गया। इस दौरान मौके पर मौजूद इंदौर के सांसद शंकर लालवानी ने कहा कि यह लोग विभिन्न कार्यों के चलते विदेश में फंसे हुए थे, जिन्हें वंदे भारत मिशन के तहत अपने देश लाया गया है।
किर्गिस्तान में हमारे मध्य प्रदेश के और आसपास के बहुत सारे छात्र थे जो मेडिकल की पढ़ाई करने गए थे और वह लॉकडाउन के कारण फंस गए थे। पिछले कई दिनों से उनके परिवार के वहाँ के बच्चों की बार बार ये मांग आ रही थी कि हमको अपने देश आना है, अपने शहर आना है। हमने केंद्र सरकार से निवेदन किया था कि कैसे भी करके इन बच्चों को जल्दी से जल्दी लाया जाए और मुझे इस बात की खुशी है कि आज 125 बच्चे इंदौर पहुँचे। ये आसपास के क्षेत्र के हैं, कुछ इंदौर के, कुछ आसपास के क्षेत्र के हैं और इनमें से अधिकांश बच्चों की परीक्षा हो गई है और वो पिछले दो महीनों से ज़्यादा वहाँ फंसे हुए थे। पर अभी भी वहाँ बहुत सारे बच्चे हैं जो आना चाहते हैं, उनके लिए भी हम प्रयास कर रहे हैं। आने वाले दिनों में कुछ फ्लाइट और आएगी। मुझे लगता है केंद्र सरकार इसमें पूरी मदद कर रही है, राज्य सरकार का भी प्रयास रहा है। मैं केंद्र सरकार को भी धन्यवाद देता हूँ और राज्य सरकार को भी। आज बच्चों के चेहरों पर बहुत खुशी थी जब वो अपने देश, अपने शहर आ रहे आए और उनके परिवार के आंखों में आंसू थे कि बहुत दिनों से उन बच्चों को देखने का और अपने यहाँ घर बुलाने की वो इंतजार कर रहे थे और उनके चेहरों पर भी खुशी थी।